तो आज हम बनाने वाले हैं राजस्थान के कोटा शहर की खासियत, ये खस्ता और उड़द दाल और हींग के फ्लेवर वाली बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी कचौरी। तो चलिए नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं।
तो चलिए सबसे पहले कचौरी के लिए आटा लगा लेते हैं। ये मैंने एक कप आटा लिया है इसके अंदर, और मैं एक कप इसमें और लूँगी। दो कप आटा मैं टोटल ले रही हूँ इसके अंदर। तो ये देखिए दो कप आटे में फ्रेंड्स बहुत सारी कचौरी बन जाती हैं। और इसमें मैं डालूंगी सॉल्ट टू टेस्ट, और उसके बाद हम डालेंगे, ये हमने लिया है वेजिटेबल ऑयल, ये बहुत अच्छे से डालना है इसमें। मैंने अभी हाफ कप डाला है छोटा वाला। तो अब हम इसको बहुत अच्छे से पहले मिक्स करना है।
तो ये देखिए मैंने बहुत ही अच्छे से मसल लिया है इसको, एकदम अच्छे से तेल जो है मैदा के अंदर मिक्स हो जाना चाहिए। इस तरह से देखिए मुट्ठी बननी चाहिए।
तो अब हम इसमें पानी डाल के और इसका जो है आटा गूंदेंगे, लेकिन आटा जो है आपको थोड़ा टाइट लगाना है, इसलिए जो है ध्यान रखिए कि इसमें पानी थोड़ा धीरे धीरे डालिए।
तो मैं देखिए पानी बहुत कम कम डाल रही हूँ और एकदम से टाइट और एकदम बढ़िया आटा लगाने वाली हूँ इसका। ये देखिए मैं आटा लगा रही हूँ। तो आटा ऑलमोस्ट हमारा ये लग चुका है। इसमें हम एक बार और थोड़ा सा जो है इसको तेल डाल करके और एक बार और चिकना कर लेते हैं। और अब हम इसको डब्बे में रख देते हैं। ये बहुत ही अच्छा आटा लग के तैयार हो चुका है। ये देखिए टाइट। अब मैं इसको आधे घंटे के लिए रख दूंगी। तो फ्रेंड्स जब तक हमारा आटा जो है आधे घंटे के लिए रेस्ट कर रहा है तब तक हम कचौरी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। ये मैंने धुली उड़द की दाल ली है, इसको मैंने दो घंटे के लिए भिगो दिया था। तो ये आधा कप मैंने ली थी और ये फूल करके पूरा एक कप हो चुकी है। तो इसको अच्छे से दो घंटे भिगो लीजिए, फटाफट भीग जाती है ये। और ये मैंने लिया है कच्चा बेसन, ये मैंने एक कप लिया है, आपको बेसन कच्चा ही लेना है। और इसके अलावा फ्रेंड्स मैंने ये लिए है लौंग और काली मिर्ची, इनको मैंने दरदरा सा कूट लिया है। ये मैंने लगभग लिया है एक चम्मच, इसको आप कूट लीजिए थोड़ा सा। और सॉल्ट टू टेस्ट लिया है मैंने, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। वैसे मैंने दो चम्मच, लाल मिर्ची मैंने दो चम्मच ली है, हल्दी मैंने आधा चम्मच ली है और ये मैंने सौंफ ली है, इसको भी मैंने दरदरा पीस लिया है, ये एक चम्मच है। और ये ली है मैंने फ्रेंड्स हींग, और हींग का इसके अंदर रोल बहुत ही बढ़िया होता है, हींग बहुत ज़रूरी है इसके अंदर, बहुत ज़्यादा चाहिए। मैंने फ्रेंड्स एक चम्मच ली है क्योंकि ये बाज़ार की है, अगर आप घर की पिसी ले रहे हैं तो एक चौथाई चम्मच लीजिएगा, क्योंकि घर घर वाली जो वो जो साबित डली वाली होती है बहुत तेज़ होती है, वो एक चौथाई चम्मच लीजिएगा।
और इसके अलावा फ्रेंड्स मैंने ये साथ में रखा है, मैंने ये लाल जो है चिली फ्लेक्स लिए हैं मैंने, ये मैंने एक चम्मच लिए हैं फ्रेंड्स ये। और इसके अलावा मैंने लिया है धनिया, ये भी मैंने दरदरा कूट लिया है, ये भी एक चम्मच लिया है। और इसके अलावा मैंने लिया है फ्रेंड्स वेजिटेबल ऑयल, ये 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 देखिए वेजिटेबल ऑयल लिया है मैंने ये। तो चलिए बनाना स्टार्ट। तो ये मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई रख दी है क्योंकि बेसन बहुत चिपकता है इसलिए। और अब हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल लेते हैं।
तो फ्रेंड्स तेल गरम हो चुका है। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे ये दाल हमारी जो मैंने भिगो के रखी हुई थी। इसका पानी मैंने बहुत अच्छे से निकाल लिया इसमें से। इसको हमको बस एक मिनट के लिए कुक करना है बस, वरना ये जो है बिल्कुल एकदम कड़क हो जाएगी और क्रिस्पी हो जाएगी, वो हमको नहीं चाहिए। तो बस एक मिनट के लिए इसको कुक करेंगे। तो एक मिनट हो चुका है। अब मैंने गैस कर दी है बिल्कुल लो फ्लेम पे एकदम से। अब मैं इसमें डालूंगी ये एक कप बेसन। इसको थोड़ा सा इसमें मिक्स कर देते हैं पहले। इसको मैंने इसमें थोड़ा सा मिक्स कर लिया है, ये देखिए बहुत अच्छे से। तो ये देखिए आप, मैंने इसको बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें डाल लेते हैं हमारे मसाले। तो इसमें हम डालेंगे ये दरदरा धनिया, चिली फ्लेक्स और ये हींग, salt to taste, red chilli powder, हल्दी पाउडर और दरदरी पिसी हुई सौंफ। और ये हम डाल लेते हैं इसके अंदर दरदरा हमारा मसाला लौंग और काली मिर्ची का। तो एक बार पहले हम इसको मिक्स कर लेते हैं ऐसे ही। तो अब हम इसमें डाल लेते हैं पानी। ये लगभग मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ इसके अंदर। मैं चलाने के लिए कुछ और लेती हूँ। हम्म ये ठीक है, अच्छे से मिक्स हो जाएगा इससे। तो अब हम इसको मिक्स करेंगे। अब लो फ्लेम पे चला रही हूँ मैं फ्रेंड्स इसको। बेसन क्योंकि हमने लिया है कच्चा बिल्कुल, और उसका कारण यह है कि मसाला अगर आप बेसन भुना हुआ लेंगे आप तो उसमें मसाला जो है ना, इतना प्यारा जो कलर दिख रहा है आपको येलो येलो, ये पीला कलर नहीं आएगा और मसाला एकदम काला काला सा हो जाएगा और वो देखने में बहुत ही गंदा लगेगा। तो इसलिए जो है हम ये लेते हैं फ्रेंड्स। इसमें जो क्वांटिटी मैंने ली है दाल की और बेसन की, आप अपने हिसाब से अगर इसमें थोड़ा सा कम ज़्यादा हो जाता है तो उससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है बिल्कुल भी। तो ये देखिए अब ये मसाला जो है हमको कम से कम भी तो पंद्रह मिनट के लिए इसको धीमी धीमी आंच पर इस तरह से भूनते रहना है।
तो पहले हम इसको ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे।
तो फ्रेंड्स, पहले मैं ढक्कन लगा के इसको सात आठ मिनट पकाऊंगी। सात आठ मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसको खोल करके भी लगातार सात आठ मिनट चलाते हुए पकाऊंगी इसको, ताकि दाल और बेसन जो है बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे। फ्रेंड्स, मैंने ये जो मसाला बनाया है वो डबल क्वांटिटी का है, क्योंकि इसका इसको हम फ्रिज में पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर करके आराम से रख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, लगभग इसको पंद्रह मिनट मुझे हो गए हैं भूनते हुए और ये बहुत ही बढ़िया लग रहा है। और मैं हींग की खुशबू जो इसमें आ रही है वो मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, इतनी बढ़िया महक आ रही है। बिल्कुल वही कोटा की कचौरी जो है ना, बिल्कुल वही खुशबू, वही महक, बहुत ही बढ़िया। और ये जो मसाला है, मैं अभी गर्म है थोड़ा सा, पर फिर भी आपको बता देती हूँ कि मसाला जो है इस तरह से होना चाहिए कि हम जब इसको इस तरह से गोला बनाएं इसका, तो इसका एक गोला बन जाए। तो ये देखिए मसाला हो चुका है बिल्कुल रेडी। इसको मैंने ठंडा कर लिया है पंद्रह मिनट रख करके, और ये बहुत ही बढ़िया मसाला बना है, एकदम पीला कलर आया है इसका, बहुत ही बढ़िया वाला। तो अब हम क्या करेंगे कि इसके बॉल्स बना बना करके और एक प्लेट में रख लेंगे। जितनी बड़े, जितना आपको मसाला एक कचौरी में भरना है उतने बड़े आप इसके बॉल्स बना लीजिए। तो ये देख लीजिए, आराम से इसके बॉल्स बन रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर हमने मॉइस्चर भी रखा है, तेल भी डाला है। तो ये देखिए इस तरह से आप इसके बॉल्स बना बना करके रख लीजिए। ये देखिए इस तरह से। तो ये देखिए मैंने काफ़ी सारे बॉल्स बना के रख लिए हैं इसके कचौरी के। थोड़े से मैंने छोड़ दिया है इसे, इसको बाद में बनाएंगे। तो अब हम इनकी इनको कचौरियों में भर लेते हैं।
तो आटे को लगे हुए फ्रेंड्स आधा घंटा हो चुका है और ये वैसे तो अच्छा खासा बढ़िया हो गया है, फिर भी हम एक दो बार इसको और अच्छे से मसल के चिकना कर लेते हैं। और हमारे मसाले के बॉल्स भी बन चुके हैं। तो अब इसके भी हम बॉल बना लेते हैं बराबर से इक्वल पार्ट में डिवाइड करके। ये देखिए इस तरह के जिस साइज़ की आपको कचौरी बनानी हो।
तो अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसकी आपको इस तरह से गोल गोल लोई बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो बना भी सकते हैं, बाकी कोई ज़रूरत नहीं है इनकी लोई बनाने की आपको। अब हमको क्या करना है, बस इसको इस तरह से हाथों से फैलाना है। इसको आटे को, इसको बेलना नहीं है, हमको हाथ से ही फैलाना है इसको इस तरह से। और ये एक बॉल निकालनी है और इसके बीच में रखना है और इसको दबा करके बहुत अच्छे से ये अंदर तक कर दीजिए इसको, और ऊपर से इसको अच्छे से बिल्कुल इस तरह से, ये देखिए आप, ये इस तरह से इसको, जैसे हम आलू का पराठा नहीं बनाते हैं, आलू के पराठे के लिए भी ऐसे ही करते हैं हम। तो ये जो इस तरह से जो मैंने इस तरह से बना ली है, इसकी चोंच जैसी बना ली है, तो इसको अब इस तरह से यूं दबा करके और यहाँ इस पे किसी इस पे आपके किचन काउंटर पे रख के और हाथ हथेली की हेल्प से आप बस इसको हल्का सा प्रेस कर दीजिए। तो लीजिए कचौरी हो चुकी है तैयार बिल्कुल। तो इस तरह से हम इसको रख लेंगे। और अब हम इसी तरीके से मैं आपको और बता देती हूँ, आपको लोई बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट आटा लगा है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। बस अब इसको इस तरह से अंदर दबाना है और बस इसको, अगर आपको लगता है कि आपको डर लग रहा है कि ये हो सकता है कि हम जब इसको डीप फ्राई करेंगे तो ये खुल जाए, तो आप इसमें अंदर की तरफ यहाँ पे हल्का सा पानी लेकर के इस तरह से उंगली में पानी लेकर के और आप इस तरह से यूँ कर सकते हैं। तो ये क्या होगा कि अच्छे से चिपक जाएगी, खुलेगी बिल्कुल भी नहीं। वैसे तो हम इसको इस तरह से बना देते हैं कि ये बिल्कुल भी खुलती नहीं है। ये देखिए, ये कचौरी फ्रेंड्स जो है मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये मेरी मम्मी की रेसिपी है और बहुत साल पहले मम्मी से मैंने सीखी नहीं थी, एक्चुअली मैंने सिर्फ मम्मी को बनाते हुए देखा था।
तो अब इसी तरह से हम बाकी की भी सारी कचौरियाँ भर के तैयार करके रख लेते हैं। और जब तक मैं ये भर रही हूँ उसके बीच में ही मैंने तेल गरम करने के लिए चढ़ा दिया है मीडियम फ्लेम पे। तो ये लीजिए, तो ये देखिए सारी कचौरी बन के तैयार हो चुकी हैं और ये देखने में भी बहुत ही प्यारी लग रही है। तो चलिए इनको तल लेते हैं।
तो फ्रेंड्स तेल हमारा हो चुका है गरम। मैंने ये थोड़ा सा इसमें डाल के देखा है क्योंकि हमको, मैंने आपको जैसा बताया कि बहुत ज़्यादा तेल गरम नहीं करना है इसके लिए। तो अब मैं एक एक करके इसमें कचौरी डालना स्टार्ट कर देती हूँ। ये देखिए बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है ये। और आपको इतना ध्यान रखना है कि तेल इतना सफिशिएंट अमाउंट में लेना है कि कचौरी अच्छे से स्विम कर सके इसमें ऑयल में। और जितनी आ सके बस उतनी ही डालनी है, ज़्यादा इसमें क्राउड नहीं करना है। मैं लगभग इसमें पाँच डाल देती हूँ, फिर देखते हैं जगह बची तो और डालेंगे। तो फ्रेंड्स मैं अभी एक बार को तो इसको पलट लेती हूँ क्योंकि मेरी कढ़ाई जो है बहुत हल्के तले की है तो कहीं नीचे से लग ना जाए। तो एक बार तो अभी हम पलट लेते हैं क्योंकि तेल हमारा मीडियम हॉट था। फिर उसके बाद हम इसको लो फ्लेम पर सिकते रहने देंगे धीरे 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 धीरे। मैंने इसमें एक और ऐड कर दी थी, जगह बच रही थी थोड़ी सी। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा सा कलर आ गया है। लगभग पंद्रह मिनट मुझे इनको हो चुका है फ्राई करते हुए। बीच वाली जो है अभी यार थोड़ी सी कम सिकी है क्योंकि मैंने ये लास्ट में डाली थी बहुत लेट। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया कलर आया है, बिल्कुल बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही प्यारी लग रही है। और ये जो उड़द की दाल की कचौरी है तो ये हमारे कोटा की तो बहुत ही फेमस कचौरी है, कोटा कचौरी के नाम से मिलती है यहाँ पे आपको। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। तो अब मैं इन कचौरियों को बिल्कुल निकाल लेती हूँ। बहुत ही बढ़िया कलर आया है इसका। अभी मैंने थोड़ी सी देर के लिए, क्योंकि ये फाइनल स्टेज पे है, तो मैंने मीडियम पे कर दी थी इसकी फ्लेम। ये देखिए कितनी शानदार कचौरी बनी है, बहुत ही बढ़िया। और सबसे अच्छी बात ये देखिए निकाल दी है मैंने इसको प्लेट में। तो एक एक करके मैं सभी को निकाल लेती हूँ। कितनी प्यारी लग रही है देखिए।
तो लीजिए हमारे राजस्थान के कोटा शहर की कचोरी, बहुत ही बढ़िया हींग के फ्लेवर की और उड़द की दाल की। और ये देखिए कितनी खस्ता और कुरकुरी बनती है, बहुत ही बढ़िया लगती है और स्पाइसी होती है थोड़ी सी। इसको धनिया, पुदीना और कैरी की चटनी के साथ आप सर्व कीजिए। तो अगर फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना मत भूलिएगा। रेसिपी आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Bye bye.